हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of emotions and success. और देखिए सक्सेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली विक्ट्री की बात करता है, अचीवमेंट्स की बात करता है, सक्सेस की बात करता है। तो इस वीक किसी लेवल पे किसी तरीके की सक्सेस, विक्ट्री इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये सक्सेस थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपने किसी नेगेटिव थॉट या फिर नेगेटिव बिलीफ सिस्टम से आप बहुत टाइम से मन ही मन जूझ रहे थे, परेशान हो रहे थे, आप ओवरकम नहीं कर पा रहे थे और इस वीक कहीं उन्हीं एनर्जीज़ को या फिर उसी नेगेटिव थॉट बिलीफ सिस्टम को आप ओवरकम कर पा रहे हैं और इसी को ही लेकर एक विक्ट्री आप महसूस कर रहे हैं। इसी को ही लेकर आपको लग रहा है कि पता नहीं आपने क्या अचीव कर लिया। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी प्रोजेक्ट, किसी डील या फिर किसी भी चीज़ को लेकर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, तो उससे रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल रहा है। और देखिए जो दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पे सक्सेस अगेन किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की अचीवमेंट या फिर विक्ट्री की बात करता है। और देखिए शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एस ऑफ इमोशंस का card happiness, joy, contentment, satisfaction की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं तो अगेन किसी लेवल पे किसी तरीके की नई बिगनिंग किसी चीज़ को लेकर या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। और ये नई बिगनिंग भी सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए नए काम करने का तरीके हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई टीम, नया कुलीग, नई जगह या फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी नई चीज़ अगेन किसी भी लेवल पे या तो आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। ओवरऑल देखिए प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जीज काफ़ी अच्छी इस वीक रहती हुई दिख रही हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of inspiration and clinging to the past. और देखिए सेवन ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं कुछ चीज़ों को लेकर किसी लेवल पे चैलेंजेस की बात करता है। देखिए जैसे होता है ना कि हम कुछ भी करने जाते हैं तो हमें एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती है, छोटी-मोटी अड़चनें होती हैं, छोटी-मोटी रुकावटें होती हैं। और ये कार्ड कहता है कि अगर इन्हीं अड़चनों से, इन्हीं रुकावटों से आप डर जाएंगे, घबरा जाएंगे, गिव अप करेंगे तो फिर आप हार जाएंगे। और अगर थोड़ा सा भी will power, थोड़ी सी भी डिटर्मिनेशन के साथ आप इन चीज़ों को अपफ्रंट होके डील करेंगे तो आपके लिए सक्सेस श्योर शॉट है, या मैं कह सकती हूँ कि आपको सक्सेस अचीव करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो नटशेल में extra effort, extra action, extra initiative जो भी आप अपने लिए चाहते हैं उसके लिए लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। Will power, determination रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए डीपर लेवल के लिए क्लिंगिंग टू the past का कार्ड कहता है कि पास्ट की कोई चीज़, सिचुएशन, इंसान, रिलेशनशिप आपके मन में बहुत ज़्यादा चल रहा है और कहीं इन्हीं चीज़ों को आप let go नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए देखिए यही एक बहुत बड़ा ऑब्स्टिकल या फिर यही एक बहुत बड़ी अड़चन जो भी आप आगे पाना चाहते हैं उसके लिए रह रहा है। तो फिर से Taurus मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि पुरानी चीज़ों को आप let go करें, क्योंकि देखिए जब तक हम पुरानी चीज़ों में अटके रहते हैं तब तक हम अपनी ग्रोथ, अपनी प्रोग्रेस को भी ब्लॉक करते हैं। और देखिए हर दिन ही हम पुरानी चीज़ों को इनफैक्ट let go कर रहे होते हैं, लेकिन ये इतना सटल लेवल पे हो रहा होता है कि हम उसे देख ही नहीं पाते। देखिए हर दिन एंड होता है, नया दिन शुरू होता है। अगर हम पुराने ही दिन में अटके रहेंगे तो फिर नई अपॉर्चुनिटीज़ को हम कैसे देखेंगे, नई चीज़ों को हम कैसे देखेंगे। तो यहाँ पे फिर से देखिए पुरानी चीज़ों में आप थोड़ा सा अटके हुए दिख रहे हैं और इन चीज़ों को आप ज़रूर let go करें। जो भी इश्यूज़ हैं उनको अपफ्रंट होके फेस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप अपने पर्सनल फ्रंट के लिए बहुत ही बेहतर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए इंचांटिंग गिफ्ट्स का कार्ड है। और देखिए इस कार्ड में गिफ्ट्स लिखा हुआ है तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई गिफ्ट या तो इस वीक आपको किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन से मिल रहा है, या फिर आप अपने किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन को कोई गिफ्ट दे रहे हैं। लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग देखें तो ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा शेयरिंग वाली एनर्जीज में आप इस वीक रहें। इनफैक्ट जो आप अपने लिए चाहते हैं वही आप लोगों को, अपनी सराउंडिंग्स को और ख़ुद को ज़रूर दें। अगर आप फाइनेंशियल अबंडेंस चाहते हैं तो आप अपने ऊपर थोड़ा सा खर्चा करें। जो भी लोग नीडी हैं आप उनको कुछ ना कुछ you know financially ज़रूर दें। और देखिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं होता कि आप बहुत सारे पैसे दें, आप किसी गरीब को अगर दस रुपये भी दे देंगे ना तो वो भी कहीं गिविंग वाली एनर्जीज़ में आता है। अगर आप रिस्पेक्ट चाहते हैं, लव चाहते हैं, तो खुद को और जो भी लोग आपके आसपास हैं उनको लव और रिस्पेक्ट ज़रूर दें, क्योंकि देखिए जो हम देते हैं ना वही मल्टीप्लाई होके हमें वापस भी मिलता है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मून प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।